हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि तेरह इंच का कितना पीस निकलता है सौ GSM में, अस्सी में, एक सौ बीस में। तो आज फिर से हम आप सबके लिए एक नया वीडियो लेकर के आए हैं, न्यू अपडेट लेकर के आए हैं, जो कि आप लोग के लिए बहुत ही सक्सेसफुल साबित होगा। क्योंकि जो नए हैं या जो कर रहे हैं या जो करने वाले हैं, उनको इस तरह का जानकारी उनके पास नहीं होता है और वो कंफ्यूज होते हैं। अगर इस तरह का जानकारी उनको मिल जाए तो उनको कैलकुलेशन करने में, मार्केटिंग करने में और अपना काम करने में बहुत ही आसानी हो जाएगी। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। दोस्तों, अभी पीछे हम आप लोग को बहुत वीडियो दिए हैं जो कि सारा रिलेटिव इसी चीज़ पे है कि कितना पीस निकलता है और कितना केजी में, कौन सा GSM. तो आप पीछे हम साढ़े चार इंच का ही बताएँ हैं, चार का ही बताएँ, छः का ही बताएँ, सात का ही बताएँ, आठ का ही बताएँ और बारह का ही बताएँ, और आज हम आपको तेरह का बता रहे हैं। तो अगर यदि आपको इस तरह का और भी कोई नॉलेज चाहिए, वीडियो चाहिए, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में या फिर मेरा व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं और बता सकते हैं कि आपको किस तरह का वीडियो चाहिए। हमें समय मिलेगा, हम आपको वीडियो बना के अपलोड कर देंगे। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि तेरह इंच थाली अस्सी GSM में कितना निकलेगा, चाहे वो सौ इंच का पेपर हो, चाहे वो सौ ग्राम का पेपर हो या अस्सी ग्राम का पेपर हो या एक सौ बीस ग्राम का पेपर हो, तीनों का बात करेंगे, सिल्वर हो या साल पत्ता हो। तो अभी हम बात करते हैं पहले अस्सी GSM का। अस्सी GSM में अगर आप तेरह इंच का थाली निकालते हैं तो आपको पचासी से नब्बे पीस निकलेगा, क्योंकि अस्सी GSM में पचासी से नब्बे निकलता है। सौ GSM की बात करें तेरह इंच में, तो सौ GSM का अगर आप निकालते हैं तो पचहत्तर से अस्सी पीस निकलता है सौ GSM में, क्योंकि बहुत लोग जो मशीन लेने जाते हैं उनको बोलता है कि सौ पीस निकलता है, तो तेरह इंच के थाली सौ पीस नहीं निकलता है। आप लोग गांठ बांध लो, आप लोग ये भ्रम में ना रहें कि एक के जी माल में सौ पीस निकलता है, तेरह इंच वो नहीं निकलता है। अस्सी GSM का निकलता है वो भी तो बारह इंच में तो पंचानवे सौ निकल जाएगा, लेकिन तेरह इंच का नहीं निकलता है। तो तेरह इंच सौ GSM में आपको पचहत्तर से अस्सी पीस निकलेगा। अगर बहुत ही अच्छे से मशीन चलाएंगे तो अस्सी पहुंचेगा, वरना पचहत्तर सतहत्तर पे ही रह जाएगा। अब हम बात करते हैं एक सौ बीस की। एक सौ बीस GSM में अगर आप तेरह इंच का बनाते हैं तो वो आपको सत्तर से पचहत्तर पीस निकलेगा, एक सौ बीस GSM तेरह इंच, क्योंकि पेपर वो हो जाता है मोटा। तो जैसे ही पेपर का मोटाई बढ़ेगा तो वो क्वांटिटी घटेगा, और जब उसका मोटाई घटेगा तो क्वांटिटी बढ़ेगा। तो इसलिए ज़्यादातर अगर यदि आप लोग थाली बनाते हैं तो ना तो अस्सी पे जाएं ना एक सौ बीस पे जाएं, मीडियम में सौ GSM में बनाएं, मार्केट में पूरा दौड़ेगा और मार्केट में डिमांड भी बहुत है सौ GSM का। लोग आजकल क्या कर रहे हैं कि रेट के चक्कर में अस्सी GSM का माल दिए जा रहे हैं, उस पर रेट मार्केट ख़राब हो रहा है।
लेकिन जो उसमें दिक्कत हो रहा है, जो नए बंदे हैं उनको, पुराने का तो जो मार्केट बना उनका तो कोई बिगाड़ ही नहीं सकता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। जो कस्टमर है उनको भी अच्छी तरह से पता होता है कि अगर हम अच्छा माल लेते हैं तो हमें अच्छा रेट लगेगा। लेकिन जो नए लोग होते हैं उनको कस्टमर भी चूतिया बना देते हैं और कस्टमर भी उनको मूर्ख समझते हैं और हमेशा उनको रेट कम बताते हैं। इस चीज़ को लेकर के कस्टमर हमेशा नाराज़ रहते हैं और जो माल बेचते हैं तो वो भी परेशान रहते हैं कि भाई हमें रेट नहीं मिलता है। तो रेट ना मिलने का दो कारण है, एक आप नए हो तो आपको रेट नहीं मिलेगा और दूसरे में आपका माल अगर यदि महंगा होगा तो रेट नहीं मिलेगा। जैसे अभी रेट बढ़ रहा है धीरे धीरे, लेकिन माल बहुत लोग स्टॉक नहीं किए हैं, कुछ लोग तो स्टॉक किए हैं, वो सीज़न आने पे अपना कंपटीशन अच्छे से कर सकते हैं और जो उस टाइम माल लेंगे वो उनका टक्कर नहीं दे पाएंगे। तो ऐसे में ही बहुत लोगों का काम बंद हो जाता है इसी वजह से कि सीज़न में वो माल ख़रीदते हैं और ऑफ सीज़न में बेचते हैं, और जो लोग ऑफ सीज़न में माल ख़रीदते हैं और सीज़न में बेचते हैं उनका काम कभी बंद नहीं होता है। तो इस तरह से अगर आप लोग भी काम करते हैं तो आपका भी कभी बंद नहीं होगा। अधिक जानकारी के लिए आप हमें व्हाट्सएप पे या कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं कि किस चीज़ के बारे में आपको वीडियो चाहिए, उस पर हम आपको बना के दे देंगे। यदि ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुँचे।